तो ग्लोबल सेटअप बिगड़ा हुआ है क्योंकि फेडरल रिजर्व पर सभी की नजरें हैं। फेडरल रिजर्व क्या डिसाइड करेगा ब्याज दरों को लेकर, उसका फैसला आज बुधवार शाम को भारतीय समय अनुसार साढ़े ग्यारह बजे आएगा। उससे पहले ग्लोबल मार्केट सतर्क है। भारतीय बाजारों में हमने सोमवार को एक कट देखा, कल थोड़ी से लेवल्स को रिट्रेस करने की कोशिश की, लेकिन आज सुबह में आप देखिएगा Sgx Nifty की हालत क्या है, एकदम सपाट, एकदम शांत, इंतजार कर रहे हैं उस बड़े ट्रिगर का। पंद्रह सात सौ दस के आसपास Sgx Nifty ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। कल हम पंद्रह सात सौ बत्तीस पर जाकर टिके थे, तो माइल्ड डिप है कल की क्लोजिंग की तुलना में। साथ ही साथ ध्यान रखिएगा कि एशियाई तस्वीर किस तरह से उभर कर आ रही है और ऑफ कोर्स ग्लोबल सेटअप में अमेरिका में क्या हुआ। तो एशियाई पिक्चर आपके सामने है, जहां पर हम देख रहे हैं थोड़ी सी माइल्ड गिरावट के साथ शुरुआत होती हुई दिखाई दी है। निकेई के मार्केट में करीब आधे परसेंट का नुकसान, कॉस्पी ताइवान भी फ्लैट टू नेगेटिव ट्रेड कर रहे हैं। हांगकांग के फ्यूचर्स इंडिकेट कर रहे थे कि वहां पर दरअसल कुछ मुनाफा वसूली के साथ शुरुआत होगी, उन मार्केट को खुलने देंगे, वहां से कुछ ही देर में अपडेट आएगा। लेकिन कल देर शाम क्या हुआ, अमेरिकी बाजारों में हमने देखा एक बाउंस जरूर आया था जब मार्केट्स खुले थे। एक समय ऐसा था कि करीब करीब 170 पॉइंट ऊपर डाउ ट्रेड कर रहा था, आखिर में 150 अंकों की गिरावट पर इंडेक्स जाकर टिका है। नैस्डैक में हल्की सी बढ़त जरूर देखने को मिली और एसएनपी के लिए लगातार मंदी वाला सत्र साबित हुआ। प्रेशर था, प्रेशर कायम था। कल जब हम भारतीय बाजारों को छोड़कर गए थे तब देखिए क्या स्थिति बनती दिखाई दे रही थी। डाउ फ्यूचर्स इंडिकेट कर रहा था कि थोड़ा सा उछाल के साथ कारोबार देखने को मिलेगा, 30,636 पर था। अब आप देखेंगे तो ये 30,441 पर आता हुआ, तो क्लियरली दो सौ, डेढ़ सौ पॉइंट तक का कूल ऑफ देखने को मिल रहा है। नैस्डैक फ्यूचर्स में भी आ, ज्यादा चेंजेस नहीं है क्योंकि नैस्डैक में कल थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली थी, लेकिन हाँ एसएनपी लगातार बेयर मार्केट टेरिटरी में ट्रेड करता हुआ पांचवा सत्र जहां पर बिकवाली के साथ ट्रेड बनता हुआ दिखाई दिया। कुछ और डेटा आपके लिए लेकर आए और खास तौर से डॉलर इंडेक्स जो इंडिकेट कर रहा है, जो बॉन्ड यील्ड इंडिकेट कर रही है, बॉन्ड यील्ड तो एकदम साफ दिखा रही है कि चिंता है दरों की बढ़ने की। डॉलर इंडेक्स भी जो 105 के नीचे था, आज 105 के ऊपर ट्रेड बनता हुआ, और ऑफ कोर्स हम देख रहे हैं ब्रेंट के भाव 123 से 120 के दायरे में अभी भी ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सोने की चमक थोड़ी सी फीकी पड़ती हुई दिखाई दी है, लेकिन आज दरअसल फैसले की घड़ी है। फैसला फेडरल रिजर्व की ओर से आएगा, कमेंट्री आएगी कि आगे का आउटलुक कितना बिगड़ रहा है, कितना दुरुस्त हो रहा है और ऑफ कोर्स कितने और अग्रेशन की जरूरत है, उसका भी एक इंडिकेशन मिलेगा। उस पर डिटेल में नीरज बाजपेयी।